नमस्ते फ्रेंड्स, gardeningwithvandana में आपका स्वागत है। और मार्च का महीना देखिए शुरू हो चुका है और हम अपने गुलाब के पौधे की इस महीने में पूरी देखभाल कैसे करेंगे, आज इसी पे बात होगी और थोड़ा बहुत डिस्कशन होगा कि क्या हम इसमें फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, क्या कम कर देना है, और इसी सब पे पूरी डिटेल वीडियो होगी। तो फ्रेंड अभी भी देखिए फूल तो बहुत अच्छे आ रहे हैं और ये देखिए ये बंच में देखिए कितनी ढेर सारी कलियाँ लगी हुई हैं, ये सारे ही खिलेंगे। ये मार्च के महीने में ऐसा नहीं है कि फूल में कमी हो जाएगी। फूलों का जो रखने का तरीका होता है, जो फर्टिलाइज़र देने का हमारा तरीका है, उसी पे डिपेंड करता है कि फूल कितने आएँगे और प्लांट कितना मैच्योर है। तो ये सब तो पुराने पौधे हैं, दो तीन साल पुराने हैं, तो जिससे कि इसमें देखिए फ्लावरिंग बहुत अच्छी होगी ही और लगभग पूरे ही साल इसमें फ्लावरिंग होती रहती है। और इधर के देखिए जो पौधे हैं उसमें भी फ्लावरिंग अच्छी चल रही है। और इसमें ये देखिए एक स्टैंड रोज में ये देखिए इस तरह से फूल आए हुए हैं। तो ये देखिए स्टैंड रोज को दिखा रही हूँ अभी मैं। देखिए नई नई पत्तियाँ आने लगती हैं। ये फरवरी और मार्च का महीना पूरी ग्रोथ का रहता है। तो इस टाइम हालांकि आपको लग रहा होगा कि धूप बहुत तेज़ हो गई है, लेकिन यह है कि अभी अपने प्लांट को आपको नेट में रखने की ज़रूरत नहीं है। इतनी धूप प्लांट सह सकता है और उसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग होगी, उसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी। ये देखिए ये मेरे यहाँ का जो सबसे छोटा गुलाब है, पौधा है गुलाब का, उसमें ये फूल आए हुए हैं। ये इसकी आईडी है मोहाना, हाँ इसकी आईडी है मोहाना। इसमें येलो कलर के देखिए फूल आए हैं। और ये वाली जो जो गुलाब है इसकी आईडी ग्रीन टिंट है। इसको भी आप थोड़ा नस ये गूगल में सर्च करिएगा। इस तरह के भी देखिए फूल ऐसे ही आएंगे, जैसे जैसे फूल आते जाएंगे और सूखते जाएंगे, क्योंकि फूल अब सूखने लगेंगे तो थोड़ा जल्दी जल्दी आप काट दिया करिएगा। ये देखिए मुझे सारे ही इन फूलों को हटाना है क्योंकि ये सारे ही फूल अब लगभग लगभग सूखने लगे हैं। इन सारे फूलों में अब खाद हमें कैसे देनी है, तो उसके लिए मैंने दो तरह के लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाए हैं। उसकी वीडियो भी मैं मेरे चैनल पे है, आप चाहें तो देख सकते हैं। उसमें जिस की ये जो वर्मी कंपोस्ट की खाद एक बनाती हूँ, इसको बनाने का बिल्कुल एकदम सिंपल सा तरीका है कि आप वर्मी कंपोस्ट को पानी में घोल दीजिए, दो, दो से तीन लीटर पानी में एक के जी वर्मी कंपोस्ट आप घोल के तैयार कर लीजिए। इसको किसी भी तरह से छानने की ज़रूरत नहीं है और इसमें थोड़ी एक मुट्ठी नीम खली भी मिला लिया करिए। और ये सरसों खली की खाद तो मैं आपको हमेशा बताती ही रहती हूँ, इसे भी बना लीजिए। ये दोनों तरह के लिक्विड फर्टिलाइज़र आप देंगे तो इससे क्या है कि प्लांट की बढ़वार, फूल और जितने भी तरह के न्यूट्रिशन चाहिए होते हैं प्लांट को लगभग लगभग मिल जाएंगे सभी। इस तरह के सुंदर गुलाब उगाना अगर आप चाहते हैं तो लिक्विड फर्टिलाइज़र पर आप ज़रूर ध्यान दिया करें। ये जो लिक्विड फर्टिलाइज़र मैंने बनाया हुआ है, ये, ये वर्मी कंपोस्ट से जो बना हुआ है, इसको आप बिल्कुल एकदम आराम से दे सकते हैं और पूरे साल आप इसको दे सकते हैं। इससे क्या है कि पत्तों, बहुत सारे लोगों के कमेंट आते हैं कि पत्ते मेरे नहीं हैं गुलाब में, तो इससे क्या है कि इस तरह की खादें देने से नाइट्रोजन की भरपूर मात्रा होती है इसमें और आप देख पाएंगे कि खूब ढेर सारे पत्ते होते हैं। एक कमेंट्स भी मेरे चैनल पे किसी वीडियो में आया हुआ था कि आपके इतने इतने ढेर सारे पत्ते हैं, हमारे गुलाब में पत्ते नहीं हैं। तो पत्ते अच्छे हों, एकदम ग्रीनिश कलर हो, तो ये होता है क्लोरोफिल की वजह से कि खूब पत्ते ग्रीनिश हैं और बहुत अच्छे हैं, हेल्दी हैं। उसमें पत्ते ही बताते हैं कि हाँ गुलाब अच्छा है या उसकी जो तबीयत है वो बिल्कुल स्वस्थ है। तो उसके लिए आप इस तरह के जो लिक्विड फर्टिलाइज़र हैं ये ज़रूर बना के दें दें, क्योंकि लिक्विड फर्टिलाइज़र बना के देने से सभी तरह के जो पोषक तत्व हैं वो प्लांट को मिल जाते हैं। केमिकल फर्टिलाइज़र भी हम दे सकते हैं। केमिकल फर्टिलाइज़र देना देना ठीक रहता है, क्योंकि इससे क्या है कि गुलाब के पौधे में अक्सर केमिकल फर्टिलाइज़र का मैं भी यूज़ बताती हूँ और आप सब भी करते हैं। तो इसमें एन पी के नाइनटीन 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 और एप्सम सॉल्ट का आप एक फोलियर स्प्रे आप पूरे टाइम कर सकते हैं, हाँ, हफ्ते में एक या दो बार, एक से दो बार से ज़्यादा आप नहीं करें। कोई भी माइक्रो न्यूट्रिएंट भी अगर आपके पास हो तो वो भी आप गुलाब में इस समय दे सकते हैं। उसको थोड़े मिट्टी में दीजिए या फिर फोलियर स्प्रे कर दीजिए, लेकिन ये जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है इस तरह की ज़रूर बना करके आप दें। ह्यूमिक एसिड भी बहुत अच्छा गुलाब में काम करता है, तो ह्यूमिक एसिड भी आप दे सकते हैं। ह्यूमिक एसिड या पोटेशियम ह्यूमेट जिसको कहते हैं, उसको देने के लिए मैंने एक वीडियो एकदम सेपरेट बनाई हुई है, उसको कैसे देना है वो आपको चैनल पे मिल जाएगी। तो आप चाहें तो उसको भी देख करके और उस तरह से ह्यूमिक एसिड भी आप हफ्ते में या दस दिन में या पंद्रह दिन में कोई भी एक शेड्यूल बनाएं, उसमें ही आप उसको खाना दें। जैसे हफ्ते में अगर आप एक दिन लिक्विड फर्टिलाइज़र का बनाते हैं तो वो आप हफ्ते हफ्ते जब लगातार देंगे तो आप देखेंगे कि महीने भर में ही आपके जो प्लांट की ग्रोथ है वो बिल्कुल अलग सी नज़र आएगी आपको। तो ये आप ज़रूर किया करें कि जो भी आप देते हैं उसमें ऑर्गेनिक चीज़ें भी रखें, और अगर केमिकल गुलाब में यूज़ करते हैं, जैसा कि मैं भी करती हूँ, आप सब भी करते होंगे, तो उससे भी रिज़ल्ट अच्छे आते हैं। ये दोनों के कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया होते हैं। अब अगली बात की जाए इसमें फ्रेंड पेस्ट अटैक की, तो पेस्ट अटैक इसमें होते हैं अभी, ये थ्रिप्स और माइट्स का अटैक भरपूर होगा, तो उसके लिए आप एक्सोडस और सुपर सोनाटा अगर ये यूज़ करते हैं, आप पंद्रह दिन का ही शेड्यूल रखें। और मैं जब जो कि आपको हफ्ते हफ्ते बताती हूँ, लेकिन मैं खुद भी यूज़ पंद्रह दिन में करती हूँ, लेकिन यह है कि आप केवल उतना ही करेंगे तो उससे देख पाएंगे कि किसी भी तरह के थ्रिप्स और माइट्स नहीं लगते हैं। और एरिया वाइज भी ये लगते हैं, जैसे बहुत जगहों पे इसके बहुत प्रकोप होते हैं, लेकिन कुछ जगहों पे कम है। तो मेरे यहाँ मुझे लगता है कि थ्रिप्स और माइट्स का अटैक थोड़ा कम ही होता है, तो लिमिटेड उसी हिसाब से मैं यूज़ करती हूँ। और ये जो दो मैं बताती हूँ, एक्सोडस और सुपर सोनाटा, ये दोनों पेस्ट अटैक के लिए भी काम करते हैं और प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का भी काम करते हैं। तो इन इनको देने से क्या है कि प्लांट में जो ग्रोथ है वो भी प्रमोट होती रहती है और पेस्ट नहीं लगते हैं, तो प्लांट अपने आप ही बढ़ते हैं। तो ये दो दोनों ही ऑर्गेनिक हैं और पूरी तरह से आप इसको एकदम निश्चिंत होकर के दे सकते हैं, आप अपने वेजिटेबल प्लांट्स पे भी दे सकते हैं।
एक और चीज़ मैं गुलाब में आपको दिखाना चाहूँगी कि ये इस तरह से ये जो सकर्स हैं वो भी निकल आते हैं प्लांट में, तो इनको भी आप पहचान करके और इस तरह से इनको भी रिमूव कर दिया करिए। इस समय आप अपने प्लांट्स को ध्यान से देखिएगा तो इसमें सकर्स ज़रूर निकल रहे होंगे। तो ये ग्रोथ का टाइम होता है फरवरी और मार्च का महीना, तो इस समय सकर ज़रूर निकलते हैं, तो इस चीज़ को आप ज़रूर ध्यान रखें। जो भी आपके ख़ास करके ये जो छोटे प्लांट हैं इसमें तो बहुत निकलते हैं, आप हर दस दिन में देखेंगे तो एक सकर्स ज़रूर निकला रहेगा। और सकर्स क्या होते हैं, ये देखिए इस तरह से जो ये नीचे से आते हैं ग्राफ्टेड पौधे के जो नीचे के वाले हिस्से से आते हैं, यही सकर्स कहलाते हैं और इन्हें तोड़ दिया करिए, वरना क्या है कि जो भी आप न्यूट्रिशन देते हैं वो खुद ही ये ले लेंगे और प्लांट को बढ़ने नहीं देंगे। जितने भी प्लांट के सूखे फूल हों या मुरझाने लगे फूल तो उनको आप हटाते रहिए। ये देखिए, ये जैसे कि ये नया फूल है और ये इसके पुराने फूल हैं, तो ये फूल ख़राब हो चुके हैं, इन्हें अब मुझे हटा देना चाहिए। ये देखिए ये पूरे बंच में आते हैं। और एक व्यूअर ने इसकी आईडी पूछी थी तो उस समय तो मुझे नहीं पता था, लेकिन अभी मैंने इसे गूगल में देख लिया है, टॉप सीक्रेट इसका नाम है, आप चाहें तो गूगल में सर्च कर सकते हैं। इसके भी फूल बड़े लॉन्ग लास्टिंग होते हैं और बड़े ही सुंदर इसके फूल आते हैं। फ्रेंड्स, मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। नमस्ते फ्रेंड्स।